बोलीवुड की म्यूजिकल फिल्मे अंजाना अंजानी अंजाना अंजानी एक बोलीवुड कॉमेडी म्यूजिक फिल्म है इस फिल्म में दिखाया गया है आकाश और क्यारा दोनों अपनी जिन्दगी से प्रिशान होते हैं वो दोनों सुसाइट करने जा रहे होते हैं तभी उन दोनों की मुलकात होती है और दोनों मिलकर एक फैसला करते हैं कि हम पूरी जिंदगी मजे लेंगे न्यू एर तक इस फिलिम में लीड ओल में नजर आय थी प्रियंका चोपड़ा और रनवीर कपूर ये फिलिम रिलीज होई थी 1 अक्टूबर 2010 में ओम शान्तियों ओम शान्तियों फिलिम एक बोलीवूट ड्राम और थ्रिलर फिलिम है इस फिलिम में दिखाया गया ओम एक जूनियर आर्टिस्ट होता है और एक बड़ी अभिनेतरी शान्ति प्रिया जैसा बनना चाहता है एक दिन शान्ति प्रिया को मुकेश एक जंगा पर बंद करके आग लगा देता है उसे ओम बचाने जाता है पर वो दोनों मर जाते हैं फिर 30 साल बाद दोनों फिर जनम लेते हैं और फिर अपनी मौत का बदला लेता है इस फिलिम में ली डॉल्मेंट नजर आदे शारुखान और दीपरिका पड़ुकॉन ये फिलिम रिलीज होई दी 9 नमबर 2007 को दोस्ताना दोस्ताना फिलिम एक बोलिवूड ड्राम और कॉमेडी म्यूजिक फिलिम है इस फिलिम में दिखाया गया है कि सैम कुनाल दोनों गे बनने का नाटक करते हैं इससे क्योंने एक अपार्टमेंट मिल जाए और दोनों को अपनी रूमेट नहा से प्यार हो जाता है इस फिलिम में ली डॉलमेंट नजराय थे जोन अबराम, अभिशेक बच्चन और पिरियंका चोपला ये फिलिम रिलीज होई दी 14 नमबर 2008 को एदिले मुश्किल एदिले मुश्किल एक ड्राम और रोमेंटिक फिलिम है बोलिवूड की इस फिलिम में दिखाया गया अलीजी एक लड़की जो कि अपने प्रेकप से गुजर रही थी और आयान एक म्यूजिशन आर्टिस्ट है ये दोनों नियू योक में मिलते हैं और दोनों अपना अपना वक्त एक साथ गुजारने लगते हैं इस बीच वो दोनों अपनी जिन्दगी में बहुत सारी चीजे देखते हैं इस फिलिम में ली डोल में नजर आये थे रंडवीर कपूर और अनुशका शर्मा ये फिलिम रिलीज होई थी 28 अक्टोबर 2016 को तुम मिले तुम मिले बोलिवूड ड्राम और रोमेंटिक फिलिम है इस फिलिम में दिखाया गया अक्से और संजना जो कि एक एक स्टेंज्ट लवर होते हैं वो दोनों स्ट्रगल करते हैं अपनी लाइफ को तुकि मुंबेई में बार आ जाती है और उन्हें पता चलता है कि वो दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं इस फिलिम में ली डोलमेंट नजर आयते इमिरान आश्मी और सोहा अली खान ये फिलिम रिली दोई थी 13 नमबर 2009 में आश्रीकी 2 फिलिम बोरीवूड ड्रामा फिलिम है इस फिलिम में दिखाया गया है राहूल जो की एक बहुत फेमस सिंगर होता है उसे आरूही से प्यार हो जाता है और आरूही बार्स में गाने गाती है राहूल आरूही की मदद करता है उसके सपने पूरे करने में पर इस चक्कर में वो अपनी जिन्दगी नास कर लेता है इस फिलिम में ली डॉलमेंट नजर आयते आदित्य रोई कपूर और श्रद्दा कपूर ये फिलिम रिलीज ओई थी 26 अपरेल 2013 में रबने बनाडी जोडी रबने बनाडी जोडी फिलिम बोलीवूड ड्रामा फिलिम है इस फिलिम में दिखाया गया है सुरिंदर जोकी एक सीधा साधा इंसान होता है मजबूरी में उसकी शादी तानी से हो जाती है सुरिंदर तानी को इंप्रेस करने के लिए पूरा बदल जाता है राज में और उसे इंप्रेस करने लगता है इस फिलिम में ली डोल में नजराइदे शारुक खान और अनुश्का शर्मा ये फिलिम रिलीज होई थी 12 दिसंबर 2008 में ये जवानी है दिवानी जवानी ये दिवानी फिलिम एक ड्रामा रोमैंस वाली फिलिम है इस फिलिम में दिखाया गया है कबीर और नैना दोनों एक ट्रेकिंग ट्रिप पे मिलते हैं और वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं और नैना कबीर को चाहने लगती है इससे पहले वो कबीर को कुछ बताती कबीर इंडिया छोड़कर चला जाता है अपने सपनों की ओर उस सालों बार बे दोनों फिर मिलते हैं और तब भी कबीर अपने सपने को साकार करने की खोशिश में लगा रहता है और इस फिल्म में ली डॉल में नजर आयते है रनवीर कपूर और तीपिका पाड़कून ये फिल्म रिलीज होए थी 31 मही 2013 में कोक्टेल फिल्म एक बोल्यूट ड्रामा फिल्म है इस फिल्म में दिखाया था कि वेरोनीका दोस्त बन जाती है पहले मीरा की और बाद में वो दोस्त बनती है गोतम की और फिर बाद में गोतम और मीरा वेरोनिका के अपार्टमेंट में चले जाते हैं रहने के लिए वहाँ पर गोतम और वेरोनिका को प्यार हो जाता है इस फिल्म में लीड डोल में नसर आजे सेफरी खान, तीपिक अपार्टुगन और डाइना पैंटी ये फिल्म रिलीज होई थी 13 जुलाई 2012 में लवाजकल लवाजकल एक बोलीवूड रोमेंटिक और कॉमेडिक म्यूजिकल फिल्म है इस फिल्म में दिखाया गया एक लड़का और लड़की दोनों नई टेकनोलोजी के दोर में बहुत बड़े फेलियर होते हैं फिर वो दोनों एक दिन मिल जाते हैं और दोनों अपने अपनी लाइफ के मजे लेते हैं इस फिल्म में ली डोलमेंट नजराइजेस सेफरली खान और दीफिका पाड़कॉन ये फिल्म रिलीज होई थी 31 जुलाई 2009 को